नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे BPCL शेयर के बारे में, Bharat Petroleum Corporation Limited के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए या नहीं, सारा जो हम आपके लिए गाइस क्लियर कर देंगे, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। और इस शेयर में जो हमने आपको बाय कॉल दी थी वो काफ़ी अच्छी रही गाइस। तकरीबन आपको इस शेयर में 10 से लेके 20% की रिटर्न जो है स्टॉक में मिले जब से हमने आपको इस पे 300 के भाव पे जो है बाइंग कॉल दी है। तो यहाँ से जो है अब आपको इसमें क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं वो भी हम आपको क्लियर कर देंगे, कहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है आपने और नेक्स्ट टारगेट क्या होगा। तो गाइज आपको पता है हमने आपको BPCL पे एक बुलिश कॉल लेने को कहा था और हमने आपको कहा था एक बुलिश साइड पे जो आप इस शेयर में अपनी पोजीशन है लॉन्ग कीजिए, क्योंकि ये शेयर जो आने वाले टाइम में आपको अच्छे खासे रिटर्न बना के देगा। क्योंकि गाइज जो भी नेगेटिव न्यूज़ थी मार्केट में वो सारी सोकिन हो चुकी थी BPCL से रिलेटेड, और क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो गिरे थे, और तो मैंने आपको कहा था क्रूड ऑयल के प्राइसेस गिरे तो BPCL एक one of the biggest beneficiary होगा क्रूड ऑयल के प्राइसेस की गिरावट का। तो आप देख सकते हैं उसके बाद जो है हमें BPCL में निचले लेवलों से एक अच्छी बाइंग देखने को मिली, एक इंस्टीट्यूट बाइंग देखने को मिली। तो गाइस पहले कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर ले तो कंपनी का स्टॉक ना ही ओवरबॉट जोन में ना ही एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारे के सारे पॉजिटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट to equity, R O earning per share भी पॉजिटिव में, और कंपनी का स्टॉक जो है अपने फिफ्टी डे और टू हंड्रेड डे की जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर जो है निकल चुका है। तो गाइस मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप लोग जो है BPCL पे ज़्यादा जो है टेंशन मत लीजिए। 300 के लेवल पे आपको ये स्टॉक मिलेगा तो आपने इस शेयर में जो है तेज़ी करनी है, और वहाँ से देख सकते हैं आपने कितने अच्छी जो है रिटर्न शेयर ने आपको बना के दिए, हमारे क्लाइंट्स ने काफ़ी अच्छे जो है पैसा कमाया। तो मैं आपको अभी भी राय दूंगा BPCL जो है काफ़ी अच्छे उसमें हमें लग रहा है स्वीट स्पॉट पे गाइस। तो यहाँ पे आप जो है एक लॉन्ग पोजीशंस बना के चलिए, ये शेयर आपको बिल्कुल भी जो है डिसअपॉइंट नहीं करेगा। BPCL में जो है अब आपको आने वाले टाइम में तेज़ी देखने को मिलेगी गाइस। कंपनी जो है आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के देगी। एक तो कंपनी का जो सीजर ग्रोथ रेट है उसमें हमें एक अच्छा खासा जो उछाल देखने को मिलेगा, कंपनी की बॉटम लाइन सुधरेगी, कंपनी का पैट सुधरेगा, ऊपर से कंपनी जो ग्रीन पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड भी काफ़ी ज़्यादा जो है बिजनेस करी, आपको पता है गाइस अपनी फील्ड में। तो BPCL एक नो ब्रेनर है गाइस। यहाँ से जो हमने इसको एक लॉन्ग पोजीशंस में लेके चलना ही शेयर में अपनी पोजीशन है, ये शेयर आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छी रिटर्न बना के देगा। 400 के टारगेट हमें लगता है आपको आने वाले महीनों में इस शेयर में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप 330 का स्टॉप लॉस लेके 400 के टारगेट आपको इस शेयर में देखने को मिलेंगे। आपको पता है हमने आपको बहुत पहले से इसमें जो बुलिश कॉल है वो देख के रखी, तो अभी भी हम बुलिश हैं, और जितनी नेगेटिव न्यूज़ आनी थी स्टॉक से रिलेटेड वो सारी सोकिन हो गई, तो इसमें एक लॉन्ग पोजीशन बना के चलिए।